आजकल दोस्तों दो मौसम चल रहे हैं एक साथ एक ठंडी का मौसम ठंड से लोग काँ परहे हैं और दूसरा चल रहा है शादियों का मौसम दोनों जंगी बेड़े की तरह एक साथ चल रहे हैं शादियां शादियां चारो तरफ शादियां हो रहे हैं शादियों में लेकिन ए पहने हुए, ब्लाउस है, ब्लाउस पीशे पीचीट खुली हुई है, इधर पेट पेट ऐसा खुला हुआ है, और सारी लेडीज मिलती है आईस्क्रीन के काउंटर पे, और आजकल इवेंट वालों ने शादियां उठा ली है, ये ठेकेदारों ने शादियां पूरी की पूर पूरा बदल दिया है, शादी नहीं लगती, अंदर गुसिया लगता है, मेले में आगे, इधर जूला जूला चल रहा है, इधर रबड वाला उसमें स्लाइड होने बच्चे नीचे जा रहे हैं, उपर जा रहे हैं, उसमें हवा भरा वो रबड कूद रहे हैं, जंप कर रह हैं, और पुरानी चीज़े नहीं मिल रही है, खाने में नए-नए आइटम मिल रहे हैं, मो मोस चल रहा है, माउटेल चल रहा है, चाइनीज खा रहे हैं, इधर रंग विरंग शर्बत पिये जा रहे हैं, उदर कुल हड़ वाली चाय चल रही है, उदर पंडी जी गायब, श इन लोग के साथ रजा मुराथ उनके साथ पंडी जी फोटो खिचाने के लिए अपना मुबाई ही और लड़के वालों के पीछे बातरून के पास जाके वहां पर पंजी खेल रहा है और घरवालों से कहे रहा है बद थोड़ी थे आरा गंटा बस चिकन डिनर होने वाला है बस chicken dinner हुआ और मैं आया हर आदमी busy आजीब महौल और सब इसी तरफ busy है खाना लगाए अंदर की तरफ उधर तो कोई जाई नहीं रहा खाना बिचारा गरीब की तरह वहाँ रोटियां इंतजार कर रही है लोग कहते थे रोटि को इंतजार नहीं करवाना चीए दाल रोटि खाओ प्रभू के गुंडगाओ सब फेल कर दिया वहाँ पर जो है रोटियां वेट कर रही है हमें कोई खा लो हम लोग भी इधर है शिकड़े जा रहे हैं दाल पड़ी हुई है मेरे मगल में दाल कोई नही पूछ रहा है रजगुले पड़े टपा करें खुदी भासा करें रजगुला पटा जा रहा है अजीव माहल उधर कोई नहीं रहा है सब यहां पे लगे हुए हैं मोमोज पबजी पबजी चिकन चिकन डिनर जंपिंग हो रहे हैं कूद रहे हैं मॉटे लाओ माहल एक दम ब शादियां करें लेकिन भाइस अब ही जितने इवंवेंट फीकेड रोते शादियों के यह फैक्छोटी क्यों लाज ऑक शादियों में हमेशा चोटी पढ जाती है घर में हम लोग खाते थाली में बड़ी थाली में कुछ शोटा नहीं पढ़तां है प्ले रहे इतनी बड़ पी लेके आये इसलिए आया इसलिए गाना गारे क्या चला बत्तमी चाहिए दाल उधर गुची जारेगी उधर को यह सब वेजिटेरियन के ऊपर वहां पर यह हड्डा रखा हुआ है लोग नल्ला निहारी ले आए नीचे शाकारी ऐसे दब गया शाकारी कह रहा है रहे हमें लाए क्यों तुम लोग यारी उपर क्या रख दिया अटाओ दाल चावल कह रहा है कि मुझे इससे छुआओ मत नौन वेज में छूता नहीं हो नौन वेज में खाता नहीं हटाओ इसको नली निहारी हटाओ हड़ा रखा हड़ा अटाओ उसको खा रहे है अजीब महौल बन उठें अजीब महौल बना रखा है और ऐसी शादियों में भाई साथ 70% लोग जी हां 70% लोग जबरदस्ती बुलाए जाते हैं बिना मर्जी के और 70% ही लोग बेमन से आते हैं बेदिली से आते हैं उनको आपकी शादी से कोई लेना देना नहीं कितने तो आते हैं दूला द अपना दाहिनी तरह मुड़ जाते हैं खाने कि तरफ खाना खाया तो निकल जाते हैं कुछ तो इसलिए आते हैं कहते हैं इनके जो पिताजी थे वो हमारे पिताजी के दोस्त थे इनके पिताजी हमाई पिताजी दोस्त दोस्त दोनों खतम हो गए दोनों मर गए तिनोंनों क पकड़ लिया, काड़ पकड़ लिया, पढ़ लिया, हम चलिया, हमाना कोई शादिज लेना देना नहीं, 70% लोग खाली दिखावे के लिए बुलाए जाते, शोबाजी के चक्कर में, भीड बढ़ाने के लिए, और भाई साथ, उन 70% लोगों के लिए लोग इतना खर्चा करत हैं, जबर्दस्ती, जबर्दस्ती खर्चा करते, 70% लोगों के लिए, ऐसी लाइट लगाएंगा, यह हो यह हो यह हो रही है, कुछ यह हो यह हो रही है, कुछ यह हो पूरा डेकोरेशन किया हुआ, यह 70% लोग मुश्किल से यह लाइटें खाली, इसे पांच मिनिट ऐसे आचा है, आचा है, आचा है, कुछ उसमें इसे होते हैं, जो खाली कहते हैं, अच्छा इन्होंने यह वाली लाइट लगवाईए, पप्पु, अपने यह जो शादी होगी न, हम इससे बढ़िया वाली लगवाएंगे, यह यहां तक लड़ी लगानी चीज थी पूरी, पी खुब बड़ी भरात लाएंगे, खुब लोगो खुब धएर तक नाचेंगे, सब होँगा खुब बत्ती हैठी खुब लगवाएंगे, अपना लड़ो मिठाई, इठाई, खुब लगवाएंगे, खुब खरचा करेंगे, खुब कुछ कुज़, हम कह दे रहें, हम कह दे कुछ लोग वहाँ is लिए आये कि हम इससे अच्छा करेंगे और अच्छा करने के चक्कर में दिखाने के चक्कर में लोग उधार लेके लोन लेके खर्चा करते हैं सिर्फ दिखावे के लिए और वो लोग मुश्किल से दस मिनट देखते हैं और फिर ये 10 साल तक किष्टे चुकाते रहते हैं लोन की किष्टे चुकाते रहते हैं 10 साल तक